हेलो गाइज, वेलकम बैक टुदी चनल केजियन आटो रिपेर सेंटर तो दोस्तो आज कैसे वीडियो का टॉपिक है कि अगर आपके बजाज आटो के एसलेटर का वायर अगर तूट गया है या फिर अगर आउटर सेट जाम हो गया हो तो जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे हैं इस लेटर कैसे पूरा फ्री हो गया है तो दोस्तो अब क्या करने है ना इसमें जो वायर लगा हुआ है ना इसको निकाल देगे यानि कि जो तार इसमें लगा हुआ है ना इसको निकाल देगे जैसे कि आप यहां पर देख पारे हो कि तार भी हल्का सा कटा हुआ है अब तार को बहार निकाल लेंगे अब दोस्तों यह जो वायर है ना इसको अब आउटर से बहार निकालना है तो इसके लिए हमें इसको मुंडिकों काटना पड़ेगा तो चलिए फिर इसको काटके फिर पीछे इसका ना मक्खी लगा हुआ है मैं दिखाता हूँ आपको आप देख लिजिए कि इसमें मक्खी लगा हुआ है और यह मक्खी क्यों इसमें लगा हुआ है क्योंकि बजाज में तो क्लिप बलाता है ना वह फसाने वाला तू फसादने से तो हो जाता है इसमें मक्खी इसलिए लगा हुआ है मतलब बहार से ऐसी लगाया हुआ है इसलिए इसमें मक्ही लगाया गया है हलाकि इसमें मक्ही नहीं आता है इसमें फसाने वला आता है यह मैं आपको आगे दिखा दूँगा कि कैसा आता है इसका तो अभी क्या करना है न दोस्तो मक्ही को न खोलने का है और खोल के इतार को निकालने का है इसमें से तो हमारे पास यहाँ पे 8 नमबर का रिंच है तो हम इसे खोल लेते हैं अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं आप इसे पिलास से भी खोल सकते हैं उसके बाद फिर ये वाला नट को ढिला करके कि इसको इसमें से बहाँ निकाल लेंगे और यह जो नट है ना वो 14 नमर के रिंज से खुलेगा यह 14 नमर के नट लगे रहता है इसमें यह ऐसे नहीं खुल रहा है दोस्तो तो अभी क्या करना होगा ना एक तरफ से प्लास से पकर के रखना पड़ेगा और एक तरफ से इसको खोल नेने के बाद दोस्तों अब ना आउटर को न वहां निकालने गहां है लेकिन दोस्तों आउटर को पूरा खीच की नई निकालना नहीं है इसको रहार करेंगे निस को बीच से ना काट देंगे और उसी में confined वैर लगां के फिर नहींड वाला आउटर को बान्द पर इसके और में जाए आगे दिखाद देगे आपको यह किसे आप आपको नहीं रहाएं पहला है तो आपको यह कुछा देखे चापके टो आपको किया जा रहा है तो यह रहा हमारा नया इसलेटर का आउटर केवल सेट तो अब इसको नाइस में बांद देंगे उसके बाद इसको ऊपर की और खीच लिंगे कि अपर के सैंगे यह जा सेट ने दोटनो सेटें आप में बांद रहा है जा बांद रहा है तो यह रहा हैं जिहां आप इससादों के अपर लड़ में । तो यह बांद दिये अब इसके बाद आगे जाकर ना पुराना वाल आउटर को उपर की और खीचे गें तो नए आवला हमारा असानी से निकल आएगा उपर लेकिन दोस्तों आपको ना एक आदमी को बोलना पड़ेगा कि निया वाल आउटर को ना हलका धक्का दे हलका प्रेस करें आगे की और ताकि वह इजिली आगे और निकल पाए तो जैसा कि आप यहां पर देख पार है कि हमारा जो नया वाल आउटर है ना वह अब ऊपर की और निकल चुका है तो अब क्या करेंगे ना इसको जो खांच है ना उसमें फसाते हुए हैंडल के अंदर लेके जाएंगे उसके बाद वहां पर इसको एस लिटर में फसा दें लेकिन उसे पहले न इसको खोल लेते पहले जो पुराना वाल आउटर निया वाल आउटर को लगा के रखे ना मतलब बांद के रखे उसके बाद इसको फिर एस लेटर में लगाएंगे तो आपने इसको ध्यान से देखते रहे हैं कि किस तरीगे से हैंडल के अंदर लेके जाया जा रहा है कि मेरे वीडियो अगर आपको फसंद आ रही हो तो फ्लीज वीडियो को एक लाइक कर दिजिए अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और पासमरा की बेल आइकन को भी प्रेस कर दिजिए और दोस्तों ये वीडियो को ना बी तो यहाँ पे नहतार सही तरीके से फस चुका है तो अब चलते हैं नीचे के तरफ और आउटर को ना सही तरीके से विवस्तिक धंग से उसको पीछे के तरफ लेके जाएंगे और आप यहाँ पे ध्यान से देखिए कि किस तरीके से कहा कहा फसाया जा रहा है और फसा के पी केबल को सब जगर सही तरीके से फसाने के बाद अब क्या करेंगे ना अब इसका जो एक नठे ना उसको खोल देंगे उसके बाद यहाँ फसा के फिटाइट कर देंगे दोस्तो मैं इसी के बारे में बात कर रहा था कि जो बजाज का ओरिजिनल होता है नवायर उसमें इसी तरीके के फसानी वाला होता है उसमें मक्ही नहीं लगते हैं और तार को फसाने के बाद फिर नोज प्लैर से इसको हलका सा ना दबा देंगे या भी कहाने कि निकालते वक्त फैल गया था तो इसको अभी थुरा दबा देंगे उसके बाद फिर इसको ना आपने एकॉडिंग एडजेस्ट करके उसके बाद नट को अच्छे तरीगे से चोधा नमबर के रिल से टाइट कर देंगे अजित को अच्छी तरीके से टाइट कर दिये अब उसके बाहर जो मुझ्छी को हालक होमात कर संब खुम रहे है कि हमार cheating कि नहीं है तो दोस्तो यहाँ बिल्लकुल सची तरीके से काम कर रहा है इसमें कोई रुकाबटे नहीं हा रहे है बिल्कुल फरी है यह क्योंकि अब आउटर ही सेट पूरा चेंज हो गया है तो फ्री तो होना ही था लेकिन यह फिर भी बहुत अच्छी तरीके से काम कर रहा है तो हम इसी के साथ चलेंगे यह सब कर लेने के बाद अब हमारा काम जो लास्ट में बच गया है वो जो हैंडल का डिबी को खोले थ तो दोस्तों अबना जो काम था बजाज ओटो के एसलेटर को वायर को चेंज करना तो वह अब अच्छी तरीके से चेंज हो चुका है या फिर आउटर के साथ पूरा केबल को ही चेंज करना तो वह भी अब अच्छी तरीके से हो चुका है तो आई होब दोस्तों कि मेरी वी वीडियो को जादा सहाधा सेर कंयung के जरूर वाइर काव रेता इसलिए-चेंज करना वह बहुत जरूरी है दोस्तों आज के लिए इतना काफी है मिलते है फिर नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टे किया और बाई एंद थैंक्स पर वाचिन गिस्वीडियो